देश में रोजगार बढ़े, नौकरियां बढ़े, युवाओं को रोजगार मिले, इसकी जिम्मेदारी रोजगार मंतरी की होती है। अगर देश का रोजगार मंत्री, इश्रम और रोजगार मंत्री ये कहे कि पूरे उत्तर भारत के जो युवा हैं वो नाकाबिल है, इनकॉम्पिटेंट है, इस लाइक नहीं कुने नोकरी दी जाए, तो तो फिर सरकार के लिए सारी समस्य ही खतम है, आप सब को बता दो कि जन जो है, रोजगार इतनी तेजी से खतम हो रहे हैं, बेरोजगारी इतनी तेजी से बढ़ रही है कि हाक आ रहे नीचे वाओ में, हम लोगों को दिल्ली में उसका हैसास नहों, लेकिन नीचे जो है, इसका बड़ा भारी असर है, और आपने ज़से अगर आकणों पर मैं आप प्रिस्त होगे, इतना पैतालीस साल में पहले कभी नहीं हुआ, जितनी बेरोजगारी इस समय चल रही है, और यही नहीं, अगर आप देखें, कि सिर्फ दो हजार अठारा में, एक करोड से ज़्यादा लोग बेरोजगार हो गए, क्या सरकार का वादा था, क्या अपनी भा साल में एक करोड जो लोग नोकरी में वो निकल जा रहे हैं, तो नए रोजगार मिल नहीं रहे हैं, और जो आलरीडी जो है, नोकरियों में है, वो करोणों की संख्या में लोगों की नोकरिया जा रही है, तो यह भयावय स्थिती देश में पैदा हो रही है, और मैं तो यो धाई परिस्त हुआ हर साल देश में बढ़ रहा है। इनको अगर आप नोकरिया नहीं देंगे तो यह क्या करेंगे? इनका क्या हालत होगा? किस रास्ते पर भटक सकते हैं? इसलिए यह बहुत बड़ी चिंता की बात है कि इनको जो है रोजगार दिया जाए और अगर सरकार यह बहुत बड़ी बड़ी लाइकी नहीं है तो यह जीब बात है कि अवत्रप्रदेश के मद्यप्रदेश के पंजाब के हर्याना के हमाचल के जमुकस्मीर के आप राजस्थान के जारखंड के श्टिस गड़के सब यह ना काबिल है नहीं अगर आप लोगों में जोने त यह बहुत ही चंताजनक बयान है और या तो मंत्री को माफी मांगनी चाहिए इस बयान के लिए श्रम और रोजगार मंत्री को अथवाव यह कहें कि सरकार की नीत यह है यह सरकार मानती सरकार की नीत है या तो इस पष्ट करें कि तिस इस पालसी अगर्मेंट वी थिंक अल नौर्थ इंडियन उट्स और इंकॉम्पेटेंट इनकेपबल तो गेत अनी जॉब या अधर्वाइज मिनिस्टर इप्लोजाइज फर इस स्टेक्मेट इस वर्ट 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 इंडिया प्रोग्राम हजारों क्रोड रुपया खर्च हुआ पेचले पांच साल में स्किल इ तो फिर उनका अगर कहते हो कि आप जो वो नाकाबिल ने तो फिर इन लोगों को स्किल इंडिया में ट्रेनिंग क्यों दी और उसमें सिर्फ तीस प्रिस्ट लोगों को नोकरी मिल पाई है सतर प्रिस्ट को जो स्किल्ड है उनको भी नोकरी आप नहीं दे पा रहे हैं किसके आफ़ोर की नौकरी चतुरत शेणी की नौकरी के लिए पहले तो ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट बढ़ते थे अब इंजीनियर और तरह तरह इस तरह की पड़े लिए ये सब उनके लिए अपलाई कर रहे हैं इतना बड़ा नोकरियों का संकट हो गया सरकार इतना ब ब्यान सब चालू कर देंगे ये एक बहुती गंभीर स्थिती है जिसके आप लोगों के जरिये जिसकी तरह मैं सरकार की तरफ इसका ध्यान आकर्शित करना चाहता था जैसे हमारे दॉक्टर मनमोन सी ने कहा कि सरकार को मानना पड़ेगा सबसे पहले कि आर्थिक संकट है सर सरकार डिनायल मोड में क्यों मैठी है मना क्यों कर रही है पहले मानो कि आर्थिक संकट है सबसे सलाय लो निकालो आर्थिक संकट में तो सभी लोग मदद करेंगे ना सारी पुलिटिकल पार्टी मदद करेंगे कि देश के लोगों का भलाओ लेकिन अगर आप डिनायल मोड ह कि हम किसी से बात नहीं करेंगे, हम किसी से सलाय नहीं लेंगे, सब सही चल रहा, सब अच्छा चल रहा है, हम मानते ही नहीं कि कोई आर्थिक संकत है, तो आप उसका हल कहां से निकाल पाएंगे? और आज एक English National Daily की रिपोर्ट है, जो काफी सीरियस अगर आप उसको देखिए, उनके एकनोमिक पेज पे है, कि जो हमारी ये फैसलिटी होती है, Liberalized Remittance Scheme, उसमें पिछले पांच साल में 45 बिलियन डॉलर बाहर गया है, मने 3,15,000,000 करोड रपया लोग बाहर ले गए हैं, पहले तो ये था कि काला बाहर से पैसा लाएंगे देश में 4,000,000 करोड बाहर रखा हूँ, बाहर से आएगा गाला धनो ये सब है, वो सब तो आना जो दूर रहा हो, तो कोई बात ही नहीं है, 3,15,000,000 करोड रुपय तो लोग लेके गए हैं, और उसमें उसी अख़वार में रिपोर्ट में पूरा उसने दिया है, डिटेल में, कि एक्सप्रेस में है रिपोर्टी है, कि ज़्यादा तर लोग वो हैं, जो यहां से तंग आके बाहर अपना बिजनिस सिट अप कर रहे हैं, जारतर यह इंट्रपेर्णोर्स हैं, बिजनिसमेन हैं जो बाहर भाग रहे हैं, यहां से निकल के जा रहे हैं, क्यूंकि उनको यहां इस अप बिजनिस नहीं मिल रहा, बिजनिस की सुवधाय यहां उनको जैसे होनी चाहिए हो, बातावण नहीं मिल रहा, इसलिए वो बाहर जाके शिफ्ट कर रहे हैं और मुझे दो साल पहले, याद एक लिक्चर हुआ था फिक्की में, रुचिर शर्मा जो इमर्जिंग मार्केट के हेड है, मौगन स्टेंली के, उन्होंने तब दो साल पहले वाण किया था, तब उनके इसाब से 6,000 इंडियन अगर जो इंटर परेनोर से देश के जो उढ़िए हैं, अगर ऊंमे आप अगर जाके बसने हैं, बाहर पैसा खर्च करने हैं, बाहर लगा रहें, बाहर लगा जाए को हां के लोगों को नोकरिया देंगे तो इस देश में नोकरिया कौन देगा तो ये इस बिजनेस आपको लाना पड़ेगा, लोगों के एक अपड़ेगा कि भई यहां के अध्यमी व्या पारी बाहर न जाये न तो ये बड़ी मुश्किल और समस्य आएगी तो य ऐसा कोई छेत्र नहीं है कि जिसमें ये संकटना हो, हर छेत्र में संकट है, कोई भी सेक्टर आप उठा लीजिए, ये एक जो है अपने आप में भोती गंभर चीज है, यहां तक कि आपकी GDP की लगातार पांच कॉर्टर में गिरावट चल रही है, पाकिस्तान से भी नीचे आपकी GDP की दर जा रही है, यहालो गए है, रुपिया जो है वो डॉलर से तो आप छोड़ दीजिए, टका से कंपीट कर रहा जो बंगलादेश का है, यह हमारी नौबत आ गई है, वहां पर और हालात यह हैं कि जो अग्री कल्चर, जो साथ प्रस्थत लोगों की रोजी रो तो आपका और इस्किल इंडिया जो होके उसका कोई असर कहीं हो नहीं रहा, कहीं कुछ दिखाई नहीं दे रहा, तो सिर्व भाषण बयानबाजी विज्यापन, इसके लावा नीचे जमीन पर कुछ नहीं है, तो यह एक बेहत जो है, चिंता जनक में बात लग रही है, आटो सेक्टर में मारुती अशोक लीलेन के बाद, अम महिंदरा में भी 15-15 दिनों की बंदी है, आटो सेक्टर अलग से गरीरा आपको पता है, वहाँ पर और इसके बाद जो है, लोगों जो बाहर जा रहे हैं, यह सब देखते हूँ लगता कि एक बहुती अंधेरा सब अच्छा है, सब अच्छा, सब बढ़िया चल रहा है, यही बोलता है, तो मेरा सरकार से आग्र है, कर्बद निवेदन है, कि इस तरफ धान दे, यह बहुत गंबीर संकट है, अगर इवाँ को नोजी रोजगार नहीं मिला, तो एक देश में विकट स्थती पैदा हो जा यह एक अपने आप में बहुत बड़ा अपमान है, इसको प्रियंका गांधी जी ने भी उठाया, अपने उनोंने इस पर कमेंट किया है, ट्विटर के जरिये, तो यह एक जो चंता है, कॉंग्रेस पार्टी की जबरजस्त है, और इस पर सरकार को और मंत्री को अपना स्टै जाहिए, इस वाध में वाँką इस वाँए। ऑना आए। थी जातले है, यह मकरतना स।ोद्वे जातले है